सभी भकुतों का स्वागत है हम लोग शिमत भागवतम के प्रतंसकन से तेरवे धैव से पढ़ रहे हैं हम लोग नारज जी के उगदेशों को सुन रहे हैं जो उन्हें एदिश्ट्र महराज को दिये जिससे कि उनका शोक दूर हो रहा उसी के प्रसंग में अभी तक तो फिलोसफी सिद्धानत बता रहे थे जिससे उनका शोक दूर जाता अब जिस जो प्रश्ण किया गया था उनसे अंधाय इक्यावांशलू। अनवाद हे राजन आपके चाचा दितराष्ट उनके भाई विदूर तथा उनकी पत्नी गांधारी हिमाले के दक्षिन की और गए हैं जिदर बड़े-बड़े रिशियों के आश्रम है अनवाद दितराष्ट्रा अपने भाई विदूर के साथ के और स्वभाई अपनी पत्नी गांधारी चसछा और अपनी गांधारी के साथ बहुत असान है हिम वत हा हिमाले परवत के दक्षिडेना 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 हिमाले परवत दिल्ली से उत्तर दिशा में है तो हमाले की दक्षण दिशा कार्थ क्या हुआ डिल्ली और हमाले में पार नहीं गए है अच्छा बड़ा हुश्कील वारे तो सिंपल है हिमाले को फांद के नहीं गए हिमाले के पहले कोई जंगल अश्रम मेरे हरिद्वार रिषिकेश पाब और और क्लीर हो जाएगा सब तस्तुरोथ गए आपकी नहीं पार्तकिष्टू यह रिषिकेश और हरिद्वार के बीच म हां सब्सक्राइब भी बोलते हैं तो आप समझ में आ गया हिमाले के दक्षिन में है की नहीं अच्छा अब समझ में गूंग के आए आप और समझ में आ रहा है मुझको तो हमाले पार नहीं की है यह तो क्लीर हो गया ना चाइना जाकर वज़त नहीं चाइना जाकर वज़त नहीं कर रही क्लियर हो गया अगर कहते कि उतरे ना तो संभावना थी कि उधर चाइना नहीं गए वारत में है रिशियों के आश्रम में चले गए तो अब बड़ा स्पर्ष समझ में आ रहा है हमको फोटो नहीं मिल पाई सब्त सुरोथ स्थान है रिशिकेश और हरद्वार के मद में एक जिट नाट बीच में कहीं है वहां पर वगई उस आश्रम में सस्कृत देख लेजे तितराष्ट्रह सहभ भ्रात्रह तितराष्ट्रह अपने भाई की साथ गांधारी अचस्वा भारया और अपनी पतनी गा रिशियों का आश्रम है बहुत असान है इस तरह से शोग तथा आस्था को दूर करके आस्था मतलब जो विश्वास था क्या विश्वास था कितना सुन्धर लें गांगए इस तरह से शोग तथा आस्था को दूर करके कहा अस्था थी माइड़े क्या इस प्रकार से उनकी रक्षा करने मैं इसको दूर करते हैं तो इसे शोग भी दूर हो जाएगा जब आप करने वाले नहीं हो काल कर्म गड़ादी नित्यादी आप करने वाले तो शोग भी नहीं करेंगे कि मैं नहीं कर पाए बहुत अच्छा बात बोल रहते हैं इस तरह से शोग तथा आस्था को दूर करके जिग्यासु शोग जो शुरू हो रहा है तराश्ट से ऐसे करके चैनि 51, 52, 53, 55, 56, 56 शोग तक यह वर्णन करेंगे कि क्या हुआ है उनके साम्व यही प्रस्ण था सिध्धान्त पूछने के जिग्यासु प्रस्ट नहीं किये थे लेकिन पहले सिध्धान्त बताए क्यों धाश्व दूर ह दितराश्ट के बारे में बताते तो और दुखी हो जाते वे बतलाए कि दितराश्ट हिमाले के दक्षण भाग में रिश्यों के आश्ट्र में चले गाए शोकात्वर महाराज दृष्टर को धांडस बढ़ाने के लिए सरवपृतम नारत ने दार्शनिक दृष्टी से देखे जो संस्कृत है वह है ऐसा वर्णन का रगस का अनवाद एक्जरेट किया जाए तो असे लगेगा भूत काल वह हो चुका है ऐसा लेकिन अभी कुछ हुआ नहीं है ऐसा होगा इसलिए प्रपाद समझा रहे हैं कि भवश्य की बात को देखने के बोल रहे हैं लेकिन प्रपाद अनवाद करेंगे वह अनवाद होगा कि जैसे नारा जी देख रहे हैं वह भवश्य काल में प्रपाद अनवाद कर रहे हैं लेकिन संस्कृत के अंसार भूत काल्व है यह आप समझेगा प्रपाद जी भवश्य काल की तरह क्यों कर रहे हैं समझ मारा भवश्य का अगर नारजी की बात को ऐसा हो जाएगा तो हो गया क्या हुआ नहीं है क्योंकि आगे जाकर के अभी आप इसलोप देखेंगे जाकर को डिस्टर्ब मत करना जब हो चुका तो क्या डिस्टर्ब करने की बात आ रही है तो इस सुक्ष्म बात समझ पा रहे हैं होगा अभी हुआ नहीं है कुछ वह देख रहे है नारजी अपनी भविश्य द्रिश्टी से कि आगे ऐसा होगा बिल्कुल स्क्रीन पर दिख रहा है उनको लेकिन वह ऐसा वर्ण कर रहे हैं कि हमालों हो गया है क्योंकि ऐसे दिख रह सब्सक्राइब disputes बाता कुछ पता तो इसाप्त भिर्यावै एस अ रोड़ुनी सब्सकुनी सब्सक्राइब सबी सब्सक्राइब सब्सक्राइब है वह वर्चक अ कि अ सब्त नाम प्रीत ये नाना सब्त स्रोत अह प्रचक्षते यह स्थान सब्त स्रोत साथ द्वारा विभाजित कहलाता है क्योंकि यहां पर पवित्र गंगा नदी का जल साथ शाखाओं में विभाजित किया गया था इसा महान सब्त रिश्यों की तुष्टी के लिए किया गया था अर्थात हर रिशी की इच्छा थी कि गंगा जी हमारे आश्रम के पास से भी बहें तो इसलिए हम दो देखे नहीं आप बता रहें तो आप अभी भी बटी होई है गंगा जी आसे अचा बट करके फिर एक होती है ऐसा कुछ है मिल जाती है तो मतलब आई और सब्त रिश्यों के इसमें बट गई और उसका फिर बल गई इसडि दयैं इमेजिसं में है रिव इसमें बोल याम घथ assignment है अरे अग्लर में है अग्न घाट भी होगा वहाह पर तो आप लोगंपर ऊफोटो तो आपर आप套ो अनल जिखा पारे सब्सक्रों आप उसको देख लेजेगा वाप अपने अपने लेवल से देख लेगा या वई स्वर्धुनी जो निशिति प्रशिद्य गंगा नदी है या मतलब या आप फिर स्ट्री इलंग मैं या मतलब निशिति Sumaradhuni स्वर्धुनी गंगा जी को कहते हैं तो कहते हैं स्वर्धुनियापन उसे वया प्रतमसकंद प्रतमध्याए गंगा जी तो बहुत कजल तो बहुत सेवन के बाद सुद्ध करता है तो स्वर्धुनी शब्द गंगा जी के लिए ही है समझ रहे हैं तो किया रहे यावाई स्वर रिष्यों की तुष्टी के लिए सब्त रिष्य मैं समझ रहा हूं वह जो मुख्य रिष्य होते हैं नाना मतलब विविद और सब्त भी स्त्रोत भी मतलब सात धाराओं से सब्ता सब्त धा विधात साथ शाखाओं को उत्पन करी हैं तो साथ धाराओं में विभाजित हो करके स साथ शाखाओं को उत्पन कर लिए बैसिकरी सी दिवात है कि नदी जो है वह साथ भागों में हो गई यता सप्लाइक गया गया जिसके कारण सब्त सुरोत हा प्रचक्षिते उस वैस्थान सब्त सुरोत के नाम से कहा जाता है सुरोत भी सब्त भीर यावई यावई स्वर्धुनी जो गंगा जी के नाम से प्रसित हैं सुरोत भी सब्त भीर सब्त भाव्यधात साथ धाराओं से साथ शाखाओं में विभाजित हो गई किसलिए हो गई क्या जरुरत थी सब्त नाम प्रीतये सब्त नाम प्रीतये हैने कि सा रिश्यों की तुष्टी के लिए और नाना शब्दे लगा है कि विवद्शाखा में पट गई इस कारण से सब्त सुरुत है प्रजक्षते उस आश्रम को सब्त सुरुत कहा जाता है तो यह उस आश्रम का वर्ण कर रहे हैं जो हिमाले के तक्षिन भाग में था जहां पे जत्राष्ट और आधिसभ गये थे गूगल मैप यह सो गया है श्रीदरी यह दी पूछें कि रिश्यों के किस आश्रम में गये हैं तो इसका उत्तर है स्त्रोत भी इत्यादी क्षिकर प्रसिद्र नटी गंगा जी वह जहां पर साथ रिश्यों की प्रसंता के के लिए अपने को सहमा किजिए जआ पर साथ रिश्यों के अपने को साथ अलग-अलग धारं विभ्ध कर दिया है जिसे सब्तरोत कहते हैं वहीं प्र आप देख रहा है कि बहुत बार नो फेंस रहनी वन लेकिन गंगा जी में गंगा जी के तट के पाहस में आस्रम बनाकर लोग जरूरी नहीं हो कि बज़न कर रहे हो इधर भी आप देखेंगे कि या यमना जी किदारे आप देखा तो उते हम लोग गय थी तो बीडी फुक रह थो भाई क्या कर रहे है तो रहे तो ब्रश्न करें कर क्या रहे है तो जरा देखी यह अच्छी बात बुल रहे है पर आया आजकर तो गंगा जी में जाकर राफ्टिंग ही करते है यह हां गंदिश्धी चीज़े में गलत चीज़ें काते हैं और ग्राफ्टिंग करते हुदाई उसका बड़ा प्रुभाँ उसकी चेतना किया है इसका बड़ा पुरृभा होता है गंगा जी में स्नान करने के बाद भी नलकुवे और मणी ग्रीव की दिमाग ठीकाने नहीं आया लेकिन हाँ एक बात है नारत जी का कुष्ण का संग ही उनकी जिंदगी को ही परिवर्टेत कर देए इसलिए बोला गया है क्या है नन्य ने प्रतम अध्याय का श्लोग सवर्भ को अध्याज जिनका चरणों का आश्टर मुनेख सद्ध्यभ उपसप्रषटा सध्याट चुन्हें तुरंथ पवेत्र कर देते हैं अच्छा और किसे कांपएर्ट यह आपघिवर स्वार्धानि गंगा जी के जलच अधिए कि जे बहुत दिन तक करने के जो हुट दिन करने दूरे करने को लोगल कसका वह सुस्थए राफ्टिंग करते हैं उसी में गोता मार रहा है लेकिन नहीं पवित्र होता है कि लिए तो क्या कर रहा है क्या कर देखेए अब भक्ष उपशान्त आत्मा सास्ते विगताई शनहा स्नात्वानु सवनम्तस्मिन हुत्वा चागनीन यथा विधी अब भक्ष उपशान्त आत्मा सास्ते विगताई शनहा इस समय सब्त सुरूत के तट पर धित्राष्ट नित तीन बार प्रातः धूपहर तथा संध्य समय सनान करके अगनी होत रिजय के संपन करके तथा केवल जल पीकर अश्टांग योका अभ्यास करने में लगे हैं इस्से मनष्य को मन तत्य इंडियों पर स्यम रखने में सहयता मिलती है और वह पर्वारिक्स ने संब्धी विचारों से सरवता मंध हो जाता है अन्वह देखी तस्मिन वह-पाहत दस्मिन यहां पर सप्णाइक हां था है यहां पर तस्मिन का मतलब वहां वहां मतलब कहां नाम बता हो जली से सब तस्तरोत ठीक है तस्मिन मतलब सब सब तस्तरोत आश्रब में अनुसवनम इसका रत्विया गया है नीमित रूप से यह रोज तीन बार अथा प्राताह दूपहर तासंदस में अब थोड़ा एक और समझ दीजे हैं व्रद्ध और कहां पे अभी गंगा जी की तर्प गंगा की तर्प में कहां पे कानपुर में एक दम हिमाले के दक्षन भाग में कितने लोगों ने रिशी के इसमें स्नान किया है कि मैं समझता हूं सारी नींद भाग जाएगी सुई कि तरह लेकिन एक आपन बारा तरह साल के रहोंगा पंद्रा भी नहीं और पहले गया हूंगा मुझे आपन्द्रा कहां नहीं था बाबाजी हमारे बड़े चिंते तो तुम दूब जाओगे हमको यह हो जाएगा हम दोनों को टांग के लेकिते मेरी और मेरी पेहन को बिलकुँ स्नान नहीं करने दे बड़ी मुशक्ल से गंगा जी में आप स्नान करने दे ती है कि घंगा जी में आप बड़ा आला गंभा हुआ एक जहां बहुत तीव है वहाँ ठंडा लगता है लेकिन आगे जाकर पक्थरों के बीच में रुख जाता है पानी वहाँ ऐसा गरम अदम गरम लग रहाता है ब्राम को आश्यर हुआ अपने तो अवद गोमक भी तो ठंडा होगा लेकर ये आपको आसान होगा कि अब तने अब तो वहां पर इसलिए कर रहा था कि व्रद है और फिर तीन बर स्टान कर रहें कि तीन बर स्टान करने करते हैं वह सची के घीजर लगा करके हो बाध्रूम में तीन बर स्टान कर रहें में अब गीजह लगा कर पानी हुतर endeavor कि वह दो बार स्टान करता होगा तो में अबने का समझदे हैं कि वह मंत पवित्र होगे का थीन क्ति और अदो बार स्टान करता सुंथिया чики दो वह बार स्टान करता है पवित्र रहता जए बाहें, बाहें, अच्छताका आपके मनदे बड़ा पुड़ा प्रभाव है, आभी आप देखने वाले हैं इसका प्रभाव हमाराज नियम पालन करना है, स्नान करना प्रफाव। दुनन मन एक प्रवित्र करने वाले बार नियम बनाया है प्लीज देख रहा है कोई भी हैंट नहीं कर रहा है कि आप लोगा नहीं कर रहा है कि दो बार स्थान करने से मन में पवित्रता रहती एक बाप समझ देखा इस संग में आए है तो यह ब्रहमन फैट्री है समझ में आ रहा है चुछ दिर्पडट नहीं निकालने हमको ब्रहमन दीरे-दीरे करके कैसे कम आज यू आर लेकिन बाहर निकलेंगे एकदम ब्रहमन बंद करके जाप करने वाले और दो बार स्थान करने वाले प्रसाद खाने वाले गीता भागवत बोलने समझने वाले समझ अजिस लिए कि अपने अपने मेरा रोड़ में मीटिंग हो रही थी पानी की बहुत कमी हो रही बाग तो बहुत स्नान करने लिए तो प्रभुजी कह रहे हम तो हांस रहते अंत्री ग्लूप से की तो अच्छा है ना किस नान कर रहे हैं आएसे महाराध बता रहे थे कि कोई विक्ति उनको अमरीका में मिला। घाल यह क्या है। तिलख है तृफ आप इसकॉन से हैं। क्या हैं आप इसकॉन से हैं। अच्छा वही संस्था जहां लोग बहुत ना आते हैं। अनलों को बड़ा जीव से लगता है। पवत्ता करने हैं तो बात खाले कहना चाह रहे थे कि तीन बार स्नावन कौन कर रहा है विरद्ध वेक्ति और कहा कर रहा है गंगा जी के जल्वे तो अब देख सकते हैं धीर वहती थे और पूरा संकल्प लेते कि शरीर के सुख को सुख देना ही नहीं ठीक है अच्छा ये त हुत्वा और शास्त्र के निमों के अंसार अगनी में अगनी होत्र यह किया ठीक है यह समझ मारा यथा विदी जैसी विदी शास्त्र में वड़नित है उसके अंसार अगनी में हुत्वा हो मादी किया अगनी होत्र पवित्र करने के अपा भक्ष अपा मतलब क्या होता है जल भूमिर आप, भूमिर आप, अपभख्ष, वहां असमें लिखा अपभख्ष, लेकि जुड़ कर कैसा हो रहा है, केवल जल पीकर उपवास करके उपशान्त, पून रूप से सहमित, उपशान्त आत्मा, अर्थात, पून रूप से सहमित, स्थूल इंद्रियों, तथा मन वाला होकर, ये लाइन समझ में आई आए आपको, स्नान किया, स्नान कर रहे थे, तीन बार यक्य कर रहे थे, और जल पी रहे थे, ये शरीर से कारे कर रहे थे, तो इसका प्रभाव क्या हो गया, मन और इंद्रियां उनकी शान्त हो गया, इतना तो बड़ा स्पष्ट अगले दिन कुछ मन शान्त हो जाता है, आप लोग ऐसा कुछ अन्भव नहीं होता है, एकादशी का परसाद भी ग्रहन करें, फलहार या से कुछ सिंपल अन भी तागें, और ऐसे भी ये जो, प्लीस कंफर्म बतारे से ब्रहमचार के लिए सौंफ मसाला है, सौंफ जानते ह नहीं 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 तिरह ने बताया, और ये परम पूजे भक्तिर सामित महराज के लेक्चर में आप सुनेगा, राम अरुजी चार जी के लेक्चर में, कह रहे थे कि एक वैद वहां के, सौंफ इंड़ा के बता रहे थे केवल मसालों के थोड़े परिवर्तन से, सुने हैं स तो मैं वह वैद बता रहे थे कि मैं किसी विक्ति को पशु की तरह कामी बना सकता हूं, और शांत भी बना सकता हूं, और वो उसी कावपियो करके एक विशेश प्रकार का साग था, राम मिश्री जी ने, तिरु मलाई ऐसे कुछ नाम था, जो भी है, हमें तो से मलाई याद खाते हैं, मतलब जो लोग खाते हैं, फास्ट फूड जो महा कामी व्यक्ति बनाता होगा, गंदे वस्पदार्तों से, उससे तो हम लोग बिलकुल उपशांता आत्मा हो जाएगी, हमारी आत्म साशातकारी जिग्याता पूरी तरह से शांत हो जाएगी, है कि नहीं? ब्राह बात आ रही है, हमारी बहुत महत्पूर है, आप लोग ऐसा खाना नहीं खाया है, मैं खाया हूँ एक मैना, पंदरे दिन के लिए गाता है, वहाँ कोई वो मसाला यूज नहीं करते हैं, जो हम लोग खाते हैं, हल्दी भी एकदम नॉर्मल, बिलकुल, हल्दी कच्छी, कभी कच्छी करते कच्छी भी रही बंदे कच्छी हल्दी डालते हैं, अध्रत जीक रही बड़ा। स्वेटे रही हैं, अफियूम्त आपहे मिरची नहीं है, बताने कि और वहां संवेट इस कमा झाओ नहीं है, मिरची मिरची नहीं है, मिरची मुन मिरची department स्बड़ी- जय देन जीरो, विदिन हम मैं कितने दिन से आपके बे बंधन में हूँ? और रॉदे दर लगता है कि रॉदे से इस स्वा मचाई हो ने जाए और रहे हो आ जाए और याकर रॉदे नहीं बोसे इस से यह वाय है इसे अंनरेंग रह statement में अंधने, परक कोईशो घुत किष़र ट्रह्म से अ करा सबसाती लेगे किया। इसले look at.. अग्षुली नो ऐसी रिटी और यह स्वास्त की बात नहीं कर रहा है। उसका प्रभाव मन पर पढ़ता है। अब मैं एक और विवैदे मुझे बता रहे थे सची घटना कह रहे थे शायद वो अजवाइन होती है। मुझे पता नहीं कौन सी। शायद अजवाइन बता रहे थे कि मायपर की भ्रह्मचारी होंगे वो खूब खाये बाद में शादी हो गए। तो वो कह रहे थे मुझे पहले बता देते हैं अजवाइन तुमारी रोक देता। इतना डेंजरस है। काम वासना बढ़ जाती है मसालों के परिवरतन से खान पान से। भाई वो नीम हकिन सब्सक्राइजान पेट नहीं खरा हो जागा दिमाग खरा हो जागा। ऐसे कुछ भी नहीं किरान कर लेता। समझ रहे हैं बात। तुमारी नाडी तो आपको लगेगा वासना पान से कनेक्शन है। आप जैसा खाएंगा यहां वैसा होगा मन। तो यहां बहुत इस पर स्पर्स्टूप से देख रहे हैं कि फास्टिंग करके उनका मन शान्त हो गया। अच्छा एक और बात आप देखिए। कितना कठिन है ना राज्य से महल से बाहर निकले हैं। जितना भी उनके जीवन जनत है जो मूटे हुए दास से वह चबा के खा पा रहे थे। वह खाने का प्रयास कर रहे थे। और उसको सारे वैभव को त्याग करके तुरण इस प्रकार का तपस्त्वी जीवन जी रहे। यह भी काफी कमंडेबल बात है ना। ठीक है। अरे अब पूरी बात तो हमको डिस्टरब मत करें। सब क्या बात तो कर रहे हैं। कुछ मसालों के प्रेवर्तन से विक्ति कममंगरवण होता है। पेट ठीक करती है तो एक काम करती है दूसरा काम नहीं करती है। यह कहता है कोई वस्तु। ठीक है कही नहीं। तुम खाली बात कर रहे थे हैं। सरहाणी बात है। क्या देखिए मैं मैं से हमेसे बोल देजाए कि आपको भी अगल नहीं खा रहे है उनको बहुत भारी लगेगा एक दिर में चैंज करने में बहुत कठिन लगेगा अब यहां क्या जल क्या जल ही किल ग्रहन कर रहा है तो it is quite recommendable. इतना समय नहीं है कि दीरे धीरे काम बने बड़ी तीविरता से वह बजन कर रहे हैं कि आप दुबारा मुझे जरम नहीं लेना इस परकार से कर रहा है हम लोग को इतना करने का सामर्त नहीं है लेकिन इससे मैं चीज जरूर महसूस कर रहा हूं कि खाते रहना यह साथ योगी के कारण नहीं है यह नहीं है कि हम बस हमेशा ही खाते रहे हैं भक्त होने के बाद भी जब भी प्रसादा माय मुझ खुल जा चाब चाब चाल होग ए अट लीस्ट रेगूलेशन होना चाहिए करने चाहिए है और कम लेना चाहिए मैं इस दो टाइम लेकर मैं समस्तों काफी नहीं का हो जाएगा अब सबकी अलगलग शेरी रहन को यह अर्वेट नहीं पढ़ा रहे है लेकिन हमेशा कहते रहना यह ठीक नहीं है जिस हमेशा ही भूख लगती रहने चाहिए जैसे नहीं भूख लगे की तो खाने के पास नहीं जा रहा है खाना देखते ही भूख लगना शुरू हो जाती है कुछ तो प्रॉब्लम है ना सब्सक्राइब भवान गीता में बोलते हैं इसको ठीक है यह बहुत इंपॉर्टन पॉइंटे में स्ट्रेस कर रहा हूं कि बहुत अधिक इसके खाने से दिक्कत होती है मजे तो पर हसी आजी है मारे महराज क्या ना है वनका मैया परवाले वक्ति पुर्शुत्र महराज तुना आसी कहते है बक्ति के जीवन में कम से कम एक टन पनीर खा गया होगा है इसकोन में जितना पणी राद भाता है ऊतारा बाहर कभी ने खाता है 1 tw glass गण मोठा हूं मेता हुला था हुला बात भी है तो यह बहुत महत्पूर्ण है एक बात बहुत अच्छी मरणा जाता हुला आप अतड़ी आप concept puisse drastic उस हर तपस्या के प्रितिय अभ्यस्त हो जाते हैं, हम करने लग जाते हैं। तो अच्छी तपस्या स्विकार कर लिए न चाहिए, सुबह उठना, स्नान करना। अब सभी वक्तों के लिए को यह विशेश कटनाई की बात तो नहीं था होगी, रोज कर रहे हैं। और आप देखके आते होंगे, घर से सीधे को उठके आता है विक्ती जॉइन करता है, महिना बड़ा कठी लगेगा महिना दो महिना, जहां दो चाहिए दिन कर लिया तो अच्छी आते डाल लेने चाहिए, यह तो कुछ हम सीखी रहे हैं। पानी पीकर रहने के लिए नहीं बोल रहा है। वैसे सही में हमारे अश्रम मंदिर वाले अश्रम में क्या ना मैं पावन नितायप रहो। वो कार्थिक में एक वहिना की बड़ पानी पीकर रहा है। भाई उनने का बॉड़ी में वैसे कुछ नहीं है। प्राण के अलावा उसमें पानी बंद करती है। पता रहे हैं। यह से लोग कैसे करते हैं। लेकिन यह सब नौट टूब एडवाइस अट होम इसा कुछ करने की जूरत नहीं है। कुछ भी ऐसा करने की जूरत नहीं है। अच्छा सात्विक प्रसात गरांड कीज़े। अप्षांत आत्मा समझ गए। स्थूल इंद्रियां। उनका परिब्रह्मन कुछ कम हुआ। काफी कम हुआ। शांत हो गई। और मन भी शांत उनका हुआ। सहअ वद्राष्ड। गटई एशनः. अब एशनः का मतलब क्या हुता है, पारिवार, कुछलत, संभंधी, विचार्द। गारभर और विगत मतलब उस्सेर रहिठ। लम्तक विगत एशनः. विगत कहा है, एश्रणा शब्स समझ रहे हैं, एश्रणा शब्स महाराज भी बर समझा चुक है, अगर आपको याद हो उस क्लास में, बहुत समझा हैं, बहुत एक इच्छाएं, चिंता, देखी ये बड़ी कठनाई होती है, वेंदावन में विक्ति आज आता है, लेकिन इस जिंता बहुत रहती, कैसे बिजनस चलेगा, और उसके बच्चे को जो बच्चा हो नाती, उसकी में मन फसा रहता है, अब आप ये बताईए कि क्या दितराष्ट के लिए इस प्रकार की संभावना नहीं थी, इसी में तो फसे हुए थे वो, जबकि उनकर पुत्र माले गए सारे, फिर भी घर परवार के आ सकती थी, तो कह रहे हैं वीगत ऐश्णा, आहमता महमता नहीं होती है, कि मैं शरीर हूँ, मेरा बेटा है, उसका बेटा है, और ये हो गया, वो हो गया, बहुत बाते करते हैं लोग, और वान प्रस्तों की बात हो रही है, घर में रहने वालो को चिंता होती है, आपको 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 चिंता होती आपको मेरे अन्य समझे आपको खास दिखो तो तीलिकिन जब शाद जिसको करने यह से करें वह वाद आला करें दान जो समझना चाहिए शादी की है फिर बच्चे होते हैं पर उनके बच्चे होते हैं वो बहुत चिंता होती है समझ रहें कि हमारे बिना कैसे चलेगा कैसे करेंगे यह वह त्यादी मतला वह सारे पारिवारी कुषलता संबंधी विचार से रही तो और अधिम कैसे यह समझ बार है लेकिन कुछ नब को चिंता से चिंता है तभी तो यहां शब्त बोल रहा है विगत आईश्ड हां चिंता की सम्हावना थी तभी तो यहां बोल रहा है उसे वो मुक्त हो गया मतलब अब उनका मन घर-परवार की परशानी में बिल्कुल नहीं जा रहा था आ गांधारी आई हैं कि गांधारी आई हैं कि अब माइक दीजे लिए हो यह यह सारी इश्ड तो वहीं त्याक का आ एक तिरे से निकले तो देखे नहीं विदूर जी के सग निकल गए वो हाथ पकल़ चले के भले गांधारी उनका साथ में आई तुम आओ, इन्विटेशन नहीं दिया है, उनका हाथ पकड़ है, उनका हाथ पकड़ को चलिए है, उनका हाथ पकड़ को चलिए है, उनका हाथ पकड़ को चलिए है, प्रभुपाद जी ने तात्पर में सपष्ट बोला था, she went behind him at her own risk, वो अपने स्विच्छा से उनकी यह दितराष्ट के बारे मता रहे है, विदुर जी की तो पारे बारे का सकती पहले से समापती थी, वह तो केवर दितराष्ट को बचाने के लिए आए थे, माइक में पुछिएगा, on कीजिए, on तो करो, तो दितराष्ट मतलब उनके तो सारे पूत्र मारे गए थे, फिर भ सदकार स्विकार कर ते, मन में आ सकता था ना बात की, अरे यहां तो पानी ही पीने करह मिल रहा है, यहां तो कोई रिशी पूछी हिने रहे, रिशी दोग तो बड़े सूखे हैं, वह तो होता ही है, महराज बोगते हैं, कई ब्रह्मचारी लोग कहीं करहस्तों घर में जाते उसी आगरे से मंदिर में खिला जाता है खाना तो खाओ अपभक्षा पानी भी खिला जाओ क्यों इतना तो सभाविक सादू जीवन में तो आप सभाविक इतनी निश्टुटता तो सहन करने ही पड़ेगे कौन पूछेगा आपने खाया की नहीं खाया आज आप से कोई लेकिन बाकी कोई पूछा आपको अपना प्लेट लेके पहुंच और खालो तो अब इस प्रकार की देखिए इस प्रकार की कोई ग्लानी उनकी हिर्दे में नहीं कि हम तो राजा थे हमको इतने भोग पुरदान हो रहे थे और यहां में कुछ निमिला देख रहे हैं यहां इसको कैश कर पा रहे हैं इस प्रकार की इश्णा नहीं रहे हैं कि अधिन हो आसे नहीं सोचते होंगी लेकिन वह ऐसा नहीं सौच थे कि मैं कुट्टे की दिर खा रहा हूं लेकिन वहां को बोला गया था तो खेर बात यह है कि इनके मनमें भावना हो सकती थी कि हम लोग किस प्रकार से सुख में थे लेकिन यहां पर का शब्द है उपशानतात्मा विगताइश्णा आस्ते सारी च्छाओं से रहित हो करके वहां विद्धिमाल है अनुसवनम अर्था तीन बार स्नान करके कहां तस्मेन को मतलब कहां वहां मतलब सब्तस्त्रोत आश्रम में होत्वा चागनीन यह थाविदी जिस प्रकार से शास्त्र में विद्धान है उस प्रकार से अगनिहोत यह करके अपभख्षः पानी पी कर केवल पानी भी रही पानी ही केवल पानी ही पी रहे है ऐसा करके क्या हो गए उपशान्त आत्मा उनका स्थूल इंद्रिये और मन शान्त हो गया और सास्ते विगतश्ना वह वह दतराश्ट्र सारी च्छाओं से मुक्त हो गए हाँ आपके बोलि वह दो जाने हमें हमके कमत तब वाई विदुर जी वैसे तो अभी साथ में है जब इनके संक्या नाम से जब यह छोड़ देंगे तब उचले जाए तो हो सकता विदुर जी स्रान कर वारे हैं आप जो भी कर रहे हैं हमचे डीटेल में ने जाना भाई अब यह कहने गंदार कर रही थी अब हमको क्या पता क्या कर रही थी लेकिन वह भी उतापर सही कर रही होंगे यहां देतराश्ट्र के बारे बोल रहा है सबस्वें आ रहा है ना चलिए आगे पड़ता है अब मैंने चीज़ देखा है जब तक शब्दों के अर्थों पर थोड़ा विचार निया इस बात को सतरो तो भी त्यादी चार लुगों से बतलाए गया है उसमें इसनान, होंग और जलाहार ये नियम बतलाए गया है। जल का ही भोजन करना है। भोजन के स्थान पर जल लेने की कारण उनको अपभक्ष कहा गया है। अपशान्त आत्मा जिसका चित्त उपशान्त हो गया है। यह उप्षांतात्मा पर्द का विग्र है। उनकी सारी अभिलाशािं समाप्थ हो गई, इस तरह से योग के अंग यम को मतला गया है। त नियम क्या कर रहे थे। जल जलस्नान तीन बार अगनिहोत्र यग्य और अश्टांग योग का भ्यास भी कर रहे थे और जल पिए रह रहे थे और इस प्रकार से मन की उनकिया बिलाशा समाब थोगे योग पदती इंद्रियों तथा मन को वश्मे करने तथा उन्हें पदार्थ से आत्मा की और अब आप अनभव करेंगे कि मन शान्दूग अच्छली होता है पता नियुक्त आज मैं प्रयास किया पहली बार 15-20 मिट में या आपकी किर्पा की वर्से शाद इधर पाउं का कुछ फैट कम हुआ है क्या कारण पता निया किसमा आत्मा पा रहा थो नहीं तो पहले नहीं आप अभी भी आप पत्मा साम में बैठेंगी देखीगा अपना पीट सीधी रह सकती है अमने महसूस किया जो लोग कर सकें बड़ा अच्छा माना जाता है धान करने के लिए अभी को ज़रूरी नहीं है हरे किस्ट्र मंत्र करने के लिए लेकिन इस प्रकार से शरीर के निय इसलिए जब करते हैं तो सीधे बैठना भाजूरी प्रहुपाजी तात्पर में लिखते है कि ऐसे तो नाम जाप करने का कोई नियम नहीं है लेकिन अगर वेक्ति सीधे बैठता है तो वह जब करते समय सोएगा नहीं प्रहुपाजी के तात्पर में अब मझे थोड़ा स्म उसे लेकिन मैं धूमिल याद है लेकिन अगर लिखे प्रहुपाजी उस बात और प्रहुपाजी का वीडियो आडियो भी है जब गुरुप जब कर भी में सुना है ना ऐसे नहीं को पहल दो है यह सोती रहता है ऐसे कि असे बहुन करेंगे बताई हर जीज का और आसन होता ह मन को पकड़ के केंद्रित करने का प्रयास करते हैं। उसमें क्या करते हैं। भोगों से इंद्रिय विश्यों से मोड़ करके आत्म केंद्रित करते हैं। इसकी प्रारम्मेक विदिया है आसन, ध्यान, आध्यात्निक विचार, प्राणायाम, समाधित, परम, पुरुष, परमात्मय के और उन्मुक होना, इस्ते हैं कि यांतिक विदिया से आध्यात्निक पत्तक उपर उठने के लिए कुछ विधान नीद के गए हैं, दिन में तीन आध्यात्निक विचिए अर्था अर्थात् भौथ और थहें मक्त होना अर्थात्निक विचारों से मक्त होना एक ठोबावन के अ संञार है अश्ठांग में chic design पहला क्या हैक यम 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 मतलब इसके अन्धोर करना में उसके बाद आसन, उसके बाद प्रानायाम, जब आसन सिद्ध हो जाता है, आसन सिद्ध को बोलते हैं, तीन घंटे की आसन पर बैठे रहें, तो उसको आसन सिद्ध कहा जाता है, तो मुझे रिखा से निद्रासन तो हमने सिद्ध घरी लिया है, उसको अच्छाए घंटा रहा गया आसीन संभवात जैसे अभी आप सोचो इस क्लास में आप 6 बार अंदर जाए बाहर जाए 6 बार अंदर जाए बाहर जाए फिर कुछ करें पर बैठ जाए तो यह आप अभ्यास करें जिनलों का सामार्थ है अब द्धा वस्ता बहुत आ गई तो हम नहीं कह सकते कुछ लेकिन इनका सामार्थ है प्रयास करें कि 1 我 बैठे है बाश्रोम मेर ऻकंग जाए this मैं इस रोटा कीजिए यह दो करा है यह मैं अपने को सुना लाह है यह काम करना आर था वह काम करना है vägal प्रबापाजिजगां स्ट्रॉक्षिन्त downs ट्ढा कर रहा हूं इसका बड़ा प बहुत अमेजिंग है यह जब अपने आप मन को स्थिर करता रहता है बढ़ हम ठीक से करें तो कुछ नहीं करना ना कुछ और वेबसाइट कुछ देखनी है और क्या से करनी है और आपने चीज महसूस करी है कि जब करते समय एक अर्ज आती है कि इस जब को करते हुए या तो रोक करके या करते हुए कुछ और कादे करो येस और डिवोटी तो लग रहा है सब वो सब समाधीम चले गए जग रहे हो कि नहीं जग रहे हो इनिए बास समझ में आ रहे कि नहीं देर ने पहुंच रही है लो पास मेंक सेंस जब कर जैसे जब करने बठाएंगे कि हो क्या रहा है मन की प्रिविर्ति भी प्रफा आगे समझाएंगे बाहर भागने की तरफ है और जब से आप उसको अंदर मोड रहे हैं यह क्यों आप ही कि संग नहीं होता है मेरे संग भी होता और सभी कि संग होता जो सादक मेरी बात समझ रहा है कि नहीं, इर्रेजिस्टेंस फिल करते हैं ना, कुछ बहुत महत्पून है, जब से अधिक जो अभी मुझे अभी करना है, इमीडियेटली अभी करना है, इस इत ना, प्लानिंग की बात छोड़िये, तुरंत अभी कार करना है, अभी हम लोग क्लास के ब जब करें, हम आज क्लास के बाद जब जब करेंगे, डिवोटीस के ट्राइब, कि मालो आधा गंटा हमने रखा है, आधा गंटा तब यह से जब करेंगे, ना कोई चैट, ना कुछ ना कुछ भी नहीं, इत रिली वर्क्स, हमने तो ऐसे बग्पों को देखा है, जो आख बं प्रोइज़ लॉड क salty अभी ने चाफ ख मैने रोड़ीन से सब्चाव लोग अप जानर में रिखा है, जो प्रभु जायज़ तीलाग नाम जो करने अबंड़ी तो इवि तो बच्चा है छोटा बच्चा है फिटेज़ दिकश वहे तो पैदा होए है ऑखे मेनखा आ जानर प्रीमेच्वर बेवी ठीक है तो एक मैने एक बच्ची से क्या उम्हीत करेंगे लेकिन अमेजिंग ऐसे भी लोग हैं खाली अभ्यास की बात है हमारे अश्रम में भाग तो चौधा घंटे बैटके जब कर लेते हैं लाश्रती प्रभू अवे सर्प्राइज क्या नाम से आप मुझे बताया से बताते हैं इनके से बता रहे तो चौधा घंट एक जगे बटके चौधा घंट जब कर लेते हैं गुरु महाराज की बारे मने सुना है अपनों मुझे राध्यनात महारास तो वहां जब रिशिकेश में कहा थे हरिद्वार में थे पत्थर पर बैठके कुछ पैस में तो क्या जेसे जूते के डुकत कर सकते हैं तो कि यृता की बारा घंटे की नहीं बैठ सकतेआ इन प्रेंगेतु अ2 hurricane की बापते रूंस प्रियास करने से हुथ तो यहां पर बड़ा स्पष्ट हम देख रहे हैं कि पेक्ति अगर अपने आसन को स्थिर करेगा तो उसका मन स्थिर होगा बाकी आपलोग जैसे जब करना चाहते हैं करें उसमें का अपत्ती नहीं है तो इसका प्रभाव है अच्छी सादक बैट के बड़े से बाला करते हैं आप इसको दुर महराज के प्रसंग में सुनेंगे महराज चैसर समझा रहे हैं हर चीज का आसन होता है तीक है मंगल आर्ती खड़े हो के करते हैं हम लोग नर्सी आर्थी बैठक करते हैं इस्तियादी इत्यादी महराज कहरे तो यह सो ट्रें चलानी इसका कोई से आसन कि वूत नहीं अगां को सब्सक्राइप लौक के दे़ुने किंवेख बीचाइब हो सकती है, हम चली हम बात यहां पर कर रहा है, उसके आफ North our बात अंगे हैं उसक्त होन राहिए कि आप बात कर रहा है एक आह बात कर रहा है एकि आध संगे these मन भी बैलेंस हो और शांत होगा. आउसके बाद प्रत्य होर करता आए। प्रत्य होर कारत है कि इंद्रियों सभाविक बहाव है बाहर की और, कि सुन्दर वस्त को देख न चून न अत्यादी जो कुछ भी है, वह अंतरिक हो जाए। वो अधर उसको बंद करें। यही परिशानी हम लोग करते हैं मेरी पर्शानी होती है लोग करते हैं तो उनका बहाव अंदर लानल में कटना ही नहीं होगी जो बाते हैं आमस्तों की कि अपने सुने में अ युए बाते हैं भर लिप आपके में आएगी तो प्रतिहार को समझ्य नाशर ठांह और से करेक्षंट को स्टॉप कर दिया है और इंद्रिया आप इंटरनल करने का प्रियास कर दिया तर आपने देखा होगा अपने मन को छीच लेते हैं अपने मन को से करते हैं नहीं हम करते studied ईसको प्रत्याहार को रहा है, जो अब है कम समय बाहर फिक देना। मेरी बात वह समय को रहा है नहीं कि एक नहीं सब्सक्राइब बाहर भी न्यूंदा vara क्या करना है?। बुरा विचारे कुछ भी भोग की बात आ रही उसको हम भेक करके हरे खुशना अपने मन को भगवान केंद्र करते हैं हम भी प्रत्याहार करते हैं अपने संग खीच करके अपने वश मे लाकर की मन को वापस भगवान में लगाना है किया कुछ कटना ही होरी समझने यही तो कर रहे हुआ आप नाक पे ध्यान लगाने से सब मेकानिकल तरीका जिसके जरा मन एकागर होता है हम लोग सब उसम नहीं करते हम लोग सीधे मन भवान के धनी पे केंद्रित करते हैं ठीक है कहां तक पहुंचे प्रत्यार उसके बाद क् धारणा धारणा का जो हमने अर्थ सुना है चार सेकंड तक अगर भवान लग जाए नौ उस कॉइट इंट्रेस्टिंग कि हरे कृष्ण मतर बोली है और टाइम तैंने ऐसे उठाल अटा करी टाइम देखना है क्रिष्णा हरे कृष्णा क्रिश्णा क्रिष्णा क्रिष्ण तो मुझे मोटा मोटी साड़े तीन सेकेंड या पॉने चार सेकेंड लगता है तो अगर आपने सुनी ध्यान से एक महामंत्र पूरा सुना तो धालना पर पहुंच गया कि अपने यह कौन से मुश्किल बात है कुकि घंदा मन है वो एक छन से ज्यादा कहीं नहीं टिकता है एक छन से ज्यादा तर इस फोर टाइम्स आपने अपको भग्वान पे केंदित कर लिया और हमारे संब बढ़िया बात किया है कि चाहे हरे हो चाहे कृष्ण हो जाहे राम हो वह है भगवान ही सब कुछ ग्रहन कर रहे हरे क्रिष्ण में भले वराइटी लग रहे हैं सब तीनों भगवान तो आपने हरे क्रिष्ण मंत्र एक भी सुना तो आपकी धालना लग गई फिर कुछ आगे उसका बंदन है कि ध्यान और अधिक समय होता है कितने समाधी कहा जाता है चौबिस मिनट तक यदि आपका मन भगवान में लगा रहे हैं अब हम डीटेल तो होता है याद नहीं लेकिन उसके बाद नेक्स्ट जाती है धालना के बाद ध्यान और के बाद समाधी के जाते हैं तो इसलिए बार-बार बूरी इंप्रू कहते हैं कभी कभी हम को लगता है कि हम अटेंटिव चैंटिंग कर रहे हैं कि लुकंअ मारा मन कुछ और सो चे रहा होता है यह कुछ समझ कर रहा है वाकः सुन न ा पाएंगे। कभी अनवा हुआ है कि प्रवचन में भी लग रहा है सुन रहे हैं लेकिन मन कहीं और रहता है। तो तो देखने का प्रयास किजिए कि हम जाब कैसे कर रहे हैं। इसी प्रवचन को देख लो पूरे टाइम मन कहीं और भगा रहा तो आप कुछ भी नहीं समझ पाएंगे कि क्या होगा। प्रभाव तो फिर भी होगा। तो नाम को दो जीब के सपर्श करने से इलाब होता है। अगर अब ध्यान पूरवक्त सुन रहे हैं तो वो सीधे आपक क्या कर रहे हैं। तो उसके बाद क्या कर रहे हैं। अध्यात्मिक विश्यों में कागर करना तता इस प्रकार धीरे धीरे विश्य अर्थात भौतिक धे से मुक्त होना। बहुत अच्छा का बात प्रवपाजे कहते हैं कि भौतिक एजुकेशन मतलब नगन्या। फिलिमसी इन सिगनिफिकेंट वस्तुमों में बारं बार अभिवनेश्ट रहना। और योग मतलब इन सब को बूल जाना। अब यही देख रहा है होते होगे नहीं। ना तो परवार की चिंता है ना कुछ चिंता है वो केवल अपने मन को भगमान में केंद्रित कर रहा है। योग का अधिक अधिक असंतुष्ट हो जाएगा। यह मेरे शब्द नहीं है। मन की तपस्य में आप देख लिएगा। आत्म विनिग्रह वहां प्रपात बोल रहा है इस बात को मन को रोक रहा है। यह नहीं कि भोग के बारे में सोच रहा है तो सोचते रहे। जितना भोग के बारे में सोचेंगे उतना ही मन अधिक अशांत असंतुष्ट अत्रिप्त ह होगा। सबको सुनाई पड़ रहा है कि नहीं? अगर अभी मिल समंग में यह रहा है, मोबायल चाही और मिले या ना मिले लिकिन मन में शांती बढ़ जाती है। हम केवल मोबाइल को दार्न दे रहें और खराब भोग के बारे मैं नहीं सोच रहे हैं। यह लुई है। तो वहां से ताकर करें मन को भग्वान के प्रयास करें। प्रैस करोड़ा। भौतिक जगत का अर्त है। भौतिक विश्य में लिप्थ होना। अर्थात भृतिक विश्य में लिप्त नहीं हो तो भृतिक जगत में हो नहीं यह भी भावतिक जगत में है आपको याद आप naara ji पूरे विश्या में भ्रहमन कर रहे थे, जब वो नारad नहीं थे तब भी वह पूरि प्रत्वी में yr prepares ने वह तो पहर अलक्ष्ष लोक है पूरे प्रित्वी में ब्रहमन कर रहे लेकिन क्या से थे वीध दहां wraz कोई मद नहीं था को इसमने वाला बहुग रहा हैं तो तो क्या बहुतम expects में थे वह नहीं थे मतलब जो वस्तु ऐसी है कोसकोश रूप में नहीं देखना अरे मेरी इमार गई प्रत्य जल्वाई वगनी आकाश यह वो आत्मा जिसको आपने को भी देखा नहीं तो वैभार में अलग बात है अब ध्यान रखें लेकिन आप शोक करना और शोक से अभी भूत होना तो नितांत ब्रह्म है कि ने जस्टिफाई कीजिए रोते हैं कि निस्ते हैं ना बेवकूफी पहली बाद कोई मर नहीं रहा है प्लस जो मरा भी अगर थाकत रूप से वत्सुत मारा संबंद है ही नहीं तो यह भ्रहम है घर देश परिवार समाज संतान संपत्ति तथा व्यापार यह आत्मा के कतिपाय कति मतलब कोछ आवरण है योगपत्ति इन मुह मैं विचारों से मुक्त होने और क्रमशह परम पूरुष परमात्मिया के और मुर्णे में सहायक होती है यह इन सब आवरण को नाश्ट करता है बहुतिक संगति द्वारा यही बात हम बोल रहे थे बहुतिक संगति द्वारा चा है जिससे हम इन्हें पूरी तरह से भूल जाते हैं विगत आईश्य नहां की व्याक्या प्रपात कर रहे हैं इस हाइलाइट अव डिसकेशन बारम बार यही ट्रेनिंग दी जा रहे है कि मन मना भव मत बक्तु भगवान मन लगाओ अर्थाद भोगों में मन नहीं लगाओ और ऐसा नहीं हो रहा कि आप ऐसा होता हुआ नहीं देख रहे हैं बारम बार कथा श्रवन करने से जब करने से और विश्यों में मन को न लगाने से इंद्रियों को न लगाने से मन भी नहीं जाता है बहुत से विश्यों में अभी भी फिल्मी गाना तभी यादाता है जो ब पिछले हफ्ते शादी का कौन सा ग्याना बज रहा था यहां पे तो बड़ा मुश्किल होगा याद बने में नहीं याद कर सकते नेक्स्ट विंपॉसिबल और आप पहले देख रहे थे कि एक गाना जरा सा सुना तो बस उसको गुंगनाते रहते थे वो विश्यों को पकड़ करने के चमता बहुत अधिक्ति उस टाइम तो आप देख रहे हैं कि बार-बार भक्ति के अभ्यास के द्वारा हम इस विगत इश्कना की तरफ टेंड कर रहे हैं तो जो आश्टांग्यों का अभ्यास कर रहे हैं उसको आरसानी से भक्ति के दारा प्राप्त किया सकता है ले आप अपनी प्राप्ति के लिए कर रहे हैं तो आप कैसे कर रहे हैं खुद चेक करो यह इंचार्ज का दाइत नहीं है स्नाइपट रहा है यह कौन मॉनिटर कर रहा था इनका आमें कर दित्राश्ट को भाई उनको समझ गे तो मुझे भग्वान की प्राप्ति कर नहीं तो मॉनिटर करें वो इसको मॉनिटर करने की जुरत ही क्यों पड़े हमको अच्छे से करना चाहिए ना अब कहेंगे पर जूम में सब को वीडियो आन क्यों कर वाते ही तो एक दूसरे को साहता करने के लिए help करने के लिए लेकिन वस्ता हम मैं कैसे जब कर रहा हूं मेरा उचा तो फिर चलागा एक अब उससे कभी नहीं मिल सकते तो इसका तो दूख हो गए ना पूजे है जो आपके संग बचपन से संग रहा बचपन से साथ रहा कौन बचपन साथ रहा जिसके साथ हम रहे जो भी मर गया कौन मर गया जैसे पापा मालू मर गया तो पापा को कब आपने आप देखिए पापा को आपने कब देखा शरीर देखा आत्मा तो जो चला गया उसको देखा रही और जो देखा वो तो है सामने कि नहीं संद्धबा रहा है आप पीता जी मर गये चले अप्नीकिश की बिए्ट जी कार रहा है उसका पूरा जीवन नहीं देखे तो कर रहा है क्या है जिसको पीता जी समो лучित कर रहे है वे तो सामने पड़ा हुआ है तो किस से आ सकते है बताइए किस से किस से को आ सकते है ईब रहा है किसे सकते यूरMan शरीर को पिटा जी बोल रहे है हमार तो मन मानता था हम तो ने हरूए पिता जी के श्री छव्यक्त क होगने हो बिल्कुल नहीं रोये, बिल्कुल भी नहीं रोये, और माता जी के मरने पर भी नहीं रोयेंगे, हम तो देख रहे हैं कैसे जाएंगी वो बिल्कुल भवान के पास, तो सब्सक्राइब आता है। इस से बचाने के लिए जाए नित le囝 के पास, मिरुत्यु सब्सकत के पास, बचाने के बाओ कहा जाए यह देखना साओ क्योत आनी के मरने से यहें कृम सिर्फ और चाहें में देना मगूत्न नहीं पूम वो देथ इस नोट डेत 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 यह पास नहीं कि एक्जाम बढ़िया रहती है आप एक्जाम कवेट कर नहीं। और जब एक्जाम की त्यारी नहीं रहती है तो भाय होता है, ऐसा होता है कि काश दो दिन बाद आता तो अच्छा रहता है कि एक्जाम तो अपने समय से आएगा, तो दुख इस बात का रहा है कि मर रहा है कि मर कोई रहा नहीं है, दुख इस बात का है कि भजन नहीं कर रहा है अखी इस बात को, तो इस अब भ्रहम की कारण हो रहा है, तो इस प्रकारी की चांव से वह मुक्त हो गये, ब्रहम से मुक्त हो गये, कौन मुक्त हो गए? थितराष्ट, ठीक है, तो यह लाइन मुझे बहुत अच्छी लगी, आए भाई, यह लाइन बहुत ज़दा अच्छी बहुतिक संगती समझ रहा है जो जन समाने लोग हैं वो दुनिया की ही वारता करेंगे है कि नहीं कभी करने वाले भागवत की वारता कौप भी नहीं करेंगे और उसके बाद भी छोड़िये यह तो आप लोग एक रिक्ति हाथ कड़ा करते कि उसकी इसकौन में आने से पहले उसकी कभी कोई सिक्षा हुई जिसमें वो भगवान के बारे में प्रमानिक रूप से सोचे पीज रेसे हैंट्स अब आप समझेंगें डेफ्थ प्रहपाजी की स्टेट्मेंट की हम सभी लोग मैं समझता हूँ अट्रा साल या बीस साल एकी साल में बक्ति में आया हूँग जो लोग यंग ओमर में आये जो व्रद्धावस्ता में उनकी बात छोड़ दीजेविया इसे नोट स्ट्राइकिंग कि हमारे पूरी सब्वता इस समय को ट्रें कर रहे हैं कि हम भगवान के बारे में एक चंड के लिए भी स्टेट्मेंट और उद्देश क्या है हम एक पूरी सबसे बड़ा च्षित्र है वही सबसे बड़ा च्षित्र है यानिकी मतलब गलती है और वही सबसे बड़ी हानी है कि व्यक्ति अपने आयू का एक चंड या मुहूर्त भगवान वासुदेव को भूल जाए और आप देखिए मारा पूरा आटरा साल स्वाहा हो गया अटरा नहीं हम तो 21 साल स्वाहा हो गए बगवान के बारे में एक चड़ भी सोचने का मौका नहीं दिया आप कुछ कुछ कृष्णा सीरिल देख रहे होंगे लेकिन कृष्णा को भगवान नहीं माने होंगे ऐसे मजाग के लिए अपना इंट्रेट्मेंट के देख लिए ह भारती हो इसलिए और कहीं अफरीका में होते तो वह अभी नहीं है बहुत अच्छा बात हम कोई लगा था इसलिए मैं थैर करके सचा कर रहा हूँ ट्राय तू सी दा इंट्रैप्मेंट किस परकार से बहुत एक एनरजी फसा रही है इस बहुत एक शिक्षा के द्वारा करी नहीं पारहा हं कि आपके टॉग में आता है क्रिश्ना ख्रिष्णा कृष्णा कृष्णा Rs. We are not despizing. भी नहीं थानी जरा आश्मार्ण राह कि नहीं। मानलोगा को व्यथि खेत में खेती करार्य कि दिवोटी है तो जान रहा है कि भूल भी भगवान की कर्पास रहा है क कि नहीं देखो हम किसी भी परिस्ते में हो लेकिन उसके वास्तिविक्ता को स्विकार करने की तो शमता होनी चाहिए ना कि यह चीज हमारे संग हो रही है और कम से कम जीवन के एक समय तो ऐसा होना चाहिए एक समय मतलब लास्ट का आखी दिन नहीं कम से कम बीस बच्छे साल 30 साल होने चाहिए जहां माँ आप कुछ नहीं सोचे हैं सारी च्छाओं से मुक्त होकर किवल भगवत भचन करें आधनिक तथा कतित योगी तथा योग पदितियां कुछ जादू जैसे कर्थभ दिखाती है और अज्ञानी लोग ऐसी जोटी बातों की प्रति आक्रिश्ट हो जाते हैं अथ्वा वे स्थूल श्रीर के रोगों को अच्छा करने के लिए इसे एक सस्ती विधी की रूपे मानते हैं क्या होते हैं आज कल 15 मैं आपका पाल भाती कीजिए तो ठीक हो जाएगा करने वाले जो योग से बिल्कुल विप्रीत लेकिन वास्तम में योग बदिती वह विधी है जैसे कि सिध्धासन ग्रहस्तों को नहीं करना चाहिए और और सिध्धासन ग्रहस्तों करते हैं समझ आ गया है यह ब्रह्मचर की रक्षा के लिए होता है उससते कि इससे करकर के हम स्ट्रॉंग होंगे और भोग करेंगे विल्कुल विप्रीत यूसुरास का यहां पस पस देख रहे है अश्तांग योग के द्वारा वह भोग की च्छाओं से विगत हो रहे है और यहां भोग की च्छाओं को पूर्ण करने के लिए योग का उप्यों कर रहे हैं लेकिन वास्तव में योगपदती वहविदी है जिससे हमें हमने जीवन संगर्ष के दारान जो कुछ सीखा है उसे अब भुला सके है जीवन में संगर्ष कर रहा है भोग प्राप्ति के लिए जो कुछ भी दितराष्ट ने किया कि नहीं बता उनके जीवन में संगर्ष था कि नहीं लगे पड़े हैं पांडवों को मारने में लगे पड़े हैं युद्द कराने में लेकिन अब सब भूल गया किसको राज मिल नहीं मिलेगा अब आओके कौन होगा कौन राजा बनेगा नहीं बनेगा सारी पॉलिटिक स्माव यह बहुत अच्छा लगे अगया जो लोग भक्ति में आए हैं हम लोग पहले बीचर्चा कर चुका हो भक्ति में आने के बाद फिर वह ग्रामे चर्चा का कोई स्कोप नही है हम उस सब बातों को भूलने के लिए आए ठीक है और यह समझ पा रहे है हम जगत को भूलने के लिए और जगत का स्माव रगा है तो किस तरह से प्रदा महराज की तरह से हम लोगों को बदद कर सके भक्ति करने के बाकी को जगत से मतलब नहीं होना चाहिए अट-लीस सब लॉंचिंग पैट घर भी हो सकता है भगमान के पास जाने का लॉंचिंग पैट डॉमचारी आश्रम भी हो सकता है गंबीर्दा से भक्ति करते हैं मिनेमुम बैवार रखते हैं जितना आवश्यक को बस उसना है बहुत अच्छा लग रहा है क्या इस लाइन को अप्रिशेट क अपने पुत्रों के लिए देखे इस पष्ट है पांडवों की संपत्ति चीन कर उनका जीवन उचा करके पारेवारिक मामलों को सुधारने में गस्त रहे समझा गया अंदर जीवन संगर्ष और क्या ये दितराष्ट का ही संगर्ष है कि अब घर में दितराष्ट ही बताई ये जो भख ले आंके हैं लेकिन आत्ध्यक्रूफ से अंदे और यही चिंता लगी रहती है मरते दम तक चिंता रहती है मैं जा रहा हूँ अपनी मां का ध्यान रखना तुम से पुछो कि तुम कहां जा रहे, तुम कहां जा रहे हूँ, काफी अभ्टी में कहां परकार से, इस तरह का संगर्ष नहीं है, क्या आपने इस तरह के शब्द नहीं सोने है, कि हमारे बेटा अभी पढ़ाई में है, यह है, वो है, उसके बाद हम भजन करेंगे? टोटल एब्जॉप्शन इन लिविंग फॉर वन्स चिल्डरन पूरी तरह विक्ति अभिनेविश्ट है, कि अपने बच्चों को पालना है, उनको पढ़ा करना है, पढ़ाना है, त्यादी त्यादी और अपनी मुक्ति के बारे में कुछ नहीं सोच रहा है, उसका शादी करन कि वो त्यार नहीं है, कह दो कि 6 बजे उड़ जाओ, मंगलार्ती ले असा है, चापा के लिए तु वह भी बड़ा कठोर लगता है, तो इस सब को भूलने के लिए योग है, नितांत भातिक्ता वादी एवं आध्यात्मिक शक्ति के ज्ञान से, रहित व्यक्ति के लिए यह स्वर्ग से नरक में घसीड कर ले जा सकते है, क्या चीज़? क्या चीज़? यह जो लगा पड़ा है पारिवारे को उत्थान के लिए बहुतिक रूप से यही उसको नरक मिले के जाए, क्योंकि इस सब करने के लिए पाप बहुत करना पड़ता है, और एक दूसरा भगवान से विमुकता निरंतर बनी रहती, तो भगवान से विमुक होने का दंदर और मिलेगा, क्योंकि इनसान होने के नातिक व्यक्ति के लिए इस नोट ऑप्शन, क्या कहिए इसको? बाद्धिता है, ऐसे भजन करना ही है, क्या कम हिंदी बोलना, पोचा रहा है, करतव है, हाँ कर बहुता है, ना भजनति अवजानांती साना भरस्टात पतंति धा, भगवान को नहीं भजन करता है, उनकी आग्या नहीं मानता है, तो गुड मैन होकर के नहीं रहेगा, वो निश्वड गुड अइनिमल बनेगा, पक्का प्रशूब बनेगा, दंद प्रापत होगा अग्रह से यदराष्ट को ग्यान हुआ और वे अपने निपट महयुत व्यपारों को देख पाए, प्यूटिफॉल स्टेटमेंट्स, कौन वेक्ति ऐसा है जो भगति कर रहा हूँ गमीटा से वे अपनी हैसी स्थिति को नहीं देख रहा हो था, कि हम किस प्रकार से करेंगे जो पहले से विज्ञान आत्मनी थे, ब्रह्मबोद से युक्त थे, दिख रहा है कि हम सपन के पीछे लगे वे थे भगने में, तो कह रहा है कि यह किसकी कृपास से हुआ, जैसे यहां पर विदोजी कृपास हो, ऐसी भगतों के उनके वचन सुन करके, साधना करके उनका मार दर्शन परप करके, हम लोग भी उसको अनभाव कर रहे हैं, और वे अपने निपट, निपट, मोह युक्त व्यापारों को देख पाए, यह बहुत सुन्दर लाइन है, व्यापारों को देख पाए, आर यह अबल टो सी देट इन लाइफ, कि कैसे हम लोग मोह मैं उनका 2020, पूरा संघर्शुम गया, अर्थात, वो संघर्श जो बेमानी थे, जिनका कोई मतलब नहीं था, I was very happy to hear that, बहुत प्रसंता हुई, कि हम उनको कुछ दिख रहा है कि हम अपना जीवन व्यर्थ कर रहे थे, भाई, जब दिख रहा है कि जीवन व्यर्थ कर रहे तो क्या अब भी वैसे करेंगे, और आगे भी वही प्लानिंग रखेंगे, नहीं रखेंगे, अगर दिख रहा है तो, बहुत अच्छा तात्तर प्रपाजी का है, मैं मूर्था में बेवकूफी में जीवन व्यर्थ कर रहा था, अगर ये दिखेगा, तो वैसा उस जिन्द करता हुआ देखते हैं, क्या मेरी बात समझ पा रहे हैं, देखने कर समझ पा रहे हैं, स्कृरीन की तरह दिख जाए कि भाई हम तो बेगूफी का जीवन व्यर्थ कर रहे थे, नरक जाने के मार्ग पर थे, highway, expressway पर थे, नरक expressway, मैं तो अपनी बात पो बड़ा पश्टम द कुछ समझ रहे हैं कि इस आत्मान अभूती के लिए उन्हें कितना determination चाहिए विर्धा वस्ता तीन बारस्नान अग्वी होत रिजा लित्वयाद लेकिन वो देख रहे हैं कि मैंने जो आज तक सुख के लिए प्रयास किया विनितांत मुर्गता थे निपट मोह के कारणी कर रह होगा मैं बार-बार इस बात को एंफेसाई कर रहा हूँ यह हर विक्ति को समझ में आना चाहिए कि सुख प्राप्ती का प्रयास कर रहे हैं लेकि सुख मिल नहीं रहा है दुख ही प्राप्त हो रहा है तभी इस जगत से विक्ति बाहर निकलने के बारे मैं सूचेबार और प्रियास से उसमें वो द्रड रहेगा. यू मस्ट बी शोर कि ये जगह हमारे लिए अच्छा नहीं है. अगर हम जेल से बाहर निकलना चाहते हैं, तो क्या जेल में ये भावना भी होने की, बैई, इतनी बूरी तो नहीं है. हफ्ते में दो दिन तो यहां रह सकता हूं, बागी पास दिन बाहर रहे लोगा ऐसा. ऐसा तो नहीं सो सकते ना, अगर जल से बाहर निकलना है. क्यों भाशिर्ना जी? सही बोल रहे हैं, जेल में उपाद्दे बुद्धी तो नहीं हो सकते, जरे बहुत अच्छी बाते लग रहे हैं. जितना अपने विगत जीवन की मोहक अवस्था को मुर्ता को समझेगा, उतना ही व्यक्ती भक्ति में जो तपस्याशो करने के लिए द्रड़ प्रतिग्जी रहेगा. पीछे नहीं हटे. ऐसे स्थान पर जो स्वर्गिक गंगा के प्रभास से पवित्र था स्वर्धुनी शब्द के वो बता रहा है प्रपाजी ने उनकी आध्यात्मी प्रग्यृति की भविश्वानी कर रहे थे समझ मारा इस पष्ट अभी सब हुआ नहीं है लेकिन बता रहे किसा होगा बीना भोजन किये कीवल जल रहना भी उपवास करना माना जाता है आध्यात्मी ज्ञान प्राप्ती के लिए आवश्यक है कि लिए यह आवश्यक है मतलब कुछ आवश्यक है कि हम लोग इतना लिए करते है मूर्ख वेक्ति विद्यंविदानों का पालन कि यह बिना सस्ता योगी बनना चाहता है अब कि उसमें नियम पालन करने के चलिए यह मस्स सोची हूं कि हम आपको अइसे आपको माजाक में बोल रहे हैं IA TV योगा शिखाने आते थे मैं मुह पही पूछा हूं भारत का विदेश में परचार करने के लिए तो खुद मास खाने लग गया है तो उसका अनुमोदन करने लगेगी, मास खा सकता है, यो करना से कुछी करने है, हमारे तनिश्प्रों बता रहे थे, जो वेक्ति मास खाता है, वो मास कितना 20 साल तक उसके शरी में पड़ा रहता है, पच्टा नहीं है, 20 साल बता रहे थे आप, 20 एर्स, सब्सक्राइब लगे अंदर लुक्ति में, जो कह रहे हैं, वो काटेंगे, जो कह रहा हैं यो कर एक बात बात हैं, बिना इंद्रिय सयम कि हम योगी नहीं बन सकते हैं, सर्व प्रतम जिस वेक्ति की अपनी, क्या लिए इसके पर दिखनी रहा कुछ, कि आप लोग दीख रहा है कि अब लिख यह वह कभी योगी नहीं बन सकता अब सुल यह ना सर्परतम जिस विक्ति कि अपनी जीभ पर लगाम नहीं है वह कभी योगी नहीं बन सकता भोगी तो पहले से हैं ने खाना शोड़ना तो संभव नहीं है पूरी तरह से लेकिन प्रसाद के अलावा जो और कुछ खा रहा है आप कहें वह भक्त बन जाएगा बड़ा अच्छा वाला तो बहुत मुश्किल है योगी तथा भोगी दो विर अब इसको बुला रहा है कि शादी में आओ यहां जाओ पहले बाद तो पहले मना करती जिए और जाना भी पड़े तो कहा हम खाएंगे नहीं कुछ भवाल के प्रसाद के लब हम कुछ नहीं खाते हैं हां कुछ भुश मुश्व भुश्य को थूस्तो नहीं देगा आपको है के नहीं इस तो नहीं कर रहहा है इससे अब अप्राद होता है भक्तों की बात कर रहे है भूगी अर्था जो खाता पिता मज करता है वह योगी नहीं बन सकता क्योंके योगी को मनमाना खाने तथा पीने की छूट कभी भी नहीं है, शादी बाल्टी में भी कुछी नहीं है, योगी ग्रहस्तों को भी बोलते हैं जान दीजेगा, भगवान गीता के चटे अधाय में बोलते हैं कि जो विक्ति योग में अपूंड रह गया वह योगियों के जन्म लेता है, तो ब्रह्मचारी के तो नहीं ले सकता ना, इस पास्ट शब्द है कि नहीं, योगी नाम, योगियों के जन्म लेता है, तो योगी म में आओ जो चाहे खाओ यह सब नहीं हमें इस बात पर ध्यान देने से लाब होगा कि दितराश ना किवल जल पीकर तथा एकांद में बैठ कर भगवान हरी की विचारों में तनमे होकर कैसे अपना योग प्रारम किया था समय हो गया है तो इसको हमा कल ले लेंगे है ना योग कर रहे थे ताकि उनका मन केंद्रत हो मन अभी बहुत भासा हुआ था भोगों में तो मन केंद्रत हो जाए और वह भगवान में लगे इसलिए अशनांग योग का भ्यास कर रहे है अब आप लोग बताएं तो ये श्लोग चाहें उसको मेरा रस कर लेते हैं, कुछ नहीं है, मैं कासे कुछ भी नहीं है, नहीं है, ओके, ठीक है, क्या कर रहा है, एक श्लोक और लेने, मैं कासे परायन भी करना है, तो, अगर भगवान को प्रसाद नहीं लगा है, तो फल भी क्यों खाएं मताई है, क्या जूरत है भगवान को भोग लगा दीजिए, ठीक है ना, जैसे ग्रहस्त लोग साध्वों के संग में ना आने की हजार बहाने कर देते हैं, कि यह था वो था वह था ऐसा वह था इसी प्रकार से हजार एक सो आट बहान ने आप लोड़िए कर इस सर में दर्थ था, मैंने पेट में खराबी था, पत्नी की सर में खराब हो गए शादी नहीं जाएंगा, क्या होगा, एक शादी में आप जा सकते हैं, अपनी शादी में अब शादी हो चुकी तो मत जाएंगा, अजीब सी बात लगती हैं, आप वह समाझने जहां पर रहन आप जहां पर जहां पर जाते हैं, जा सकते हैं, लेकिन खाई तो मत कम से कहा है, खाने को जब्रूस्ती नहीं है है, ठीक है, हम तो बताने के लिए हैं, बाकि पालन करना करना वह आपकी इच्छा जैसे करना चाहें लेकिन प्रसाद नहीं प्रसाद किलाबा कुछ और ग्रहन करना ही बहुत नफसान दे मेरा मन करने का लेकिन फिर आज का प्राण छोट जाएगा तो हम यह रुकते हैं श्रीमत भागवतम की जाए श्री लप्रभुपाद की जाए दाई को प्रिमानन दे